नमस्कार दोस्तों, मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। देवशयनी एकादशी ये एक ऐसी एकादशी है पूरे वर्ष भर में जिसे मैं कहूंगा अत्यंत महत्वपूर्ण। यूं तो सभी एकादशी का अपना एक महत्व है, वे अपने आप में अति सुंदर हैं, परंतु ये एकमात्र ऐसी एकादशी है जिसे मैं निर्जला एकादशी के समकक्ष या फिर एक पायदान ऊपर रखूंगा। और इसके कई कारण हैं। इनमें से कुछ कारणों को हम इस वीडियो में समझेंगे। पहली बात तो हमें यह समझना आवश्यक है कि ये देवशयनी का अर्थ क्या हुआ। इसका अर्थ यह है कि जो देवता हैं वे शयन करने चले जाते हैं, अर्थात जो देवता हैं वे सोने चले जाते हैं। इसका क्या तात्पर्य हुआ? भगवान विष्णु, ऐसा कहा जाता है कि भगवान विष्णु इस समय अपनी योग निद्रा में चले जाते हैं। अब प्रश्न यहां पर यह उठता है कि क्या भगवान विष्णु इस चराचर जगत के पालन करता नहीं है? यदि ये हैं तो फिर ये सो कैसे सकते हैं और ये कब तक सोते रहेंगे? यूं तो ये 4 मास के लिए सोते हैं, 4 महीनों के लिए, परंतु इस वर्ष यानी 2023 में ये 5 माह के लिए होगा, क्योंकि इस साल मल मास भी साथ में जुड़ रहा है और इसी कारण ये आज अर्थात 29 से लेकर के 29 जून से लेकर के 23 नवंबर तक ये पूरा, अ, जो टाइम फ्रेम है ये चलेगा। अर्थात पूरा का पूरा आपके चतुर्मास और एक मल मास 5 महीनों के लिए भगवान विष्णु वो अपनी योग निद्रा में रहेंगे। इसी से जुड़ी एक पौराणिक कथा ये है कि जब वामन अवतार में श्रीहरि विष्णु ने राजा बलि को पाताल लोक में पहुंचा दिया था, तब राजा बलि की दान करने की भावना से प्रभावित होकर के भगवान विष्णु ने उन्हें एक वरदान मांगने के लिए कहा। राजा बलि ने भगवान विष्णु से कहा कि आप मेरे यहाँ पर आकर के कुछ समय के लिए रहें और ऐसा आप हर वर्ष करें। और दोस्तों यही वो समय है जब भगवान विष्णु पाताल लोक चले जाते हैं और राजा बलि के यहाँ पर रहते हैं। फिर जब बहुत समय तक भगवान विष्णु वैकुंठ धाम नहीं पहुंचे थे, तब मां लक्ष्मी एक वृद्धा बन करके पाताल लोक जाती हैं, राजा बलि को वो राखी बांधती हैं और तब राजा बलि इन वृद्धा रूपी बहन से, जो कि मां लक्ष्मी ही हैं, कुछ मांगने के लिए कहते हैं। तब मां लक्ष्मी भगवान विष्णु को मांगती हैं और इस प्रकार भगवान विष्णु पुनः वैकुंठ लोक पहुंच जाते हैं। इस बीच कोई भी शुभ कार्य नहीं हो सकता है। शुभ कार्य का अर्थ हुआ नया घर ले लिया, नया ऑफिस ले लिया, नई गाड़ी ले ली इत्यादि।
कुछ भी नया इस समय नहीं करते हैं। इस समय यानी आज से ही dakshinayan भी आरंभ होता है, अर्थात जो सूर्य की गति है वो दक्षिण की ओर हो जाती है। अब जो ये सब बातें हैं इनका तात्पर्य क्या हुआ? क्या ये सब बातें धार्मिक ही नहीं हैं? पुराणों में ऐसा लिखा है, इसमें इसमें कोई साइंटिफिक रीजनिंग तो शायद होगी नहीं। ऐसा नहीं है, बहुत अधिक महत्व है इन सभी बातों का। समझते हैं कैसे। भगवान विष्णु जो हैं वे यज्ञों के देवता हैं, यानी जो भी आप यज्ञ करते हैं उसका जो फल होता है भगवान विष्णु ही उसे प्रदान करते हैं। आप जब भी कोई शुभ कार्य करते हैं, कोई भी नया कार्य करते हैं तो यज्ञ होता है, हवन होता है। जब आप हवन करेंगे तो आपको इस समय उसका फल प्राप्त नहीं होगा, क्योंकि भगवान विष्णु तो योग निद्रा में है। तो पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि जब भगवान विष्णु सो रहे हैं तो फिर समस्त जगत का पालन कौन करता है? यहीं पर ही आते हैं देवों के देव mahadev और उनका समस्त परिवार। जी हाँ, और इसी कारण मैंने कहा था कि देवशयनी एकादशी अति महत्वपूर्ण है। भगवान शिव अब से लेकर के पांच महीनों तक पूरे जगत की रक्षा करेंगे, उसके संचालन का कार्य करेंगे। इसी कारण आप देखेंगे कि श्रावण सोमवार कुछ ही समय में आरंभ हो जाएगा, फिर गणेश चतुर्थी आती है, उसके बाद में नवरात्रे आएंगे और फिर बाद में भगवान कार्तिकेय का भी त्यौहार आएगा। बात यह है कि अब समस्त शिव परिवार जगत को चलाएगा, परंतु ये अलग किस प्रकार से है? ये वो समय है जब हमें sadhna करने की आवश्यकता है। ये वो समय है जब आप sadhna करेंगे तो आपको उसका फल सौ गुना मिलेगा। आप जो भी तप करेंगे आपको उसका फल सौ गुना मिलेगा। ऐसा हमारे शास्त्रों में कहा गया है और ऐसा लोगों ने स्वयं अनुभव किया है। जो भी व्यक्ति कैसे भी sadhna उठाना चाहे, यदि आप अधिक दक्षिणपंथी sadhna उठाते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जैसे कि महाविद्या, हरिद्रा गणेश की विद्या, इस प्रकार से पंचमुखी हनुमान जी की sadhna, भैरव sadhna, इस प्रकार से जब आप अपनी मनोकामना की पूर्ति के लिए, अर्थात धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, इन मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए ही सही, सांसारिक वस्तुओं की इच्छा के लिए ही सही, परंतु जब आप sadhna को उठाएंगे, आपको कोई भी कष्ट है, कोई भी दुख है, उसका निवारण प्राप्त करना है, कोर्ट कचहरी का मामला है, कहीं पर रुपए अटके पड़े हैं, काम हो नहीं रहा है, किसी भी प्रकार की कोई कोई बीमारी हो रखी है, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी दुख है, वो आर्थिक हो, शारीरिक हो, मानसिक हो, इस समय की sadhna आपको अत्यंत फलदायी रहेगी। और इसी कारण चूंकि ये समय है भगवान शिव का, kundalini jagran का, स्वयं के अंदर ब्रह्म को देखने का, अध्यात्म में लीन होने का। इसी कारण हमारे ऋषियों ने कहा है कि कुछ भी शुभ कार्य, कोई भी नया कार्य नहीं करें, क्योंकि ये समय नए की ओर जाने का नहीं है। जब भी कुछ नया होता है तो हमारी आसक्ति, हमारी इच्छा उसमें और अधिक बढ़ जाती है। लोभ में हम पड़ जाते हैं, लालच में हम पड़ जाते हैं, मोह में हम पड़ जाते हैं। परंतु ये समय है जहां पर कुछ नया नहीं करें, जो पुराना है उसी को ठीक करें। अपनी ऊर्जाओं को आप ठीक करिए, कुंडलिनी शक्ति को आप जागृत करिए, अपने अंदर कुछ सिद्धियों को प्राप्त करने के लिए अपने को आप सक्षम बनाइए, मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए देवताओं की आप sadhna करें। इसका पूरा लक्ष्य यही है। इस समय भगवान विष्णु के योग निद्रा में जाने का जो आध्यात्मिक अर्थ है, जो वास्तविक अर्थ है, वो यही है कि इस समय हमें अंतर्मुखी होकर के भगवान को देखना होगा। अंतर्मुखी होकर के हमें महाविष्णु को स्वयं के ही भीतर देखना होगा। ये समय अध्यात्म के लिए अति उत्तम है। यही भगवान विष्णु की योग निद्रा है। और यही कारण है कि आप देखेंगे कि महाविद्या का जो एक नया वीडियो है, मैंने अभी कुछ ही दिनों पहले डाला है, महाविद्या का जो पूरा एक सीरीज़ है, इसकी जो पूरी श्रृंखला है, वो हम इसी समय आरंभ करने वाले हैं। यानी माँ काली, माँ तारा, त्रिपुर भैरवी इत्यादि जो हमारी दस महाविद्याएं हैं, इन्हें सभी की साधनाएं, इन सभी की जानकारी हम इन्हीं महीनों में प्राप्त करेंगे। इसको यदि हम कुछ साइंटिफिकली भी समझें, कुछ भौतिक अधिभौतिक तरीके से भी समझें, तो बात यह है कि ये समय बारिश का है, फिर संक्रमण फैलता है और फिर शरद ऋतु इत्यादि जो जो ठंड के ही जो अलग ऋतुएं हैं वो आरंभ होने का समय है। अर्थात संक्रमण फैलता है। आप यदि बाहर घूमेंगे फिरेंगे जाएंगे, नए नए कार्य करेंगे तो आप संक्रमण लेकर के आ सकते हैं। स्वास्थ्य इसके अंदर गिरता है। इसी कारण आप जहां पर हैं वहीं रहें, अत्यधिक घूमे फिरे नहीं और बैठ करके आप भगवान की sadhna करें, आपको अत्यंत लाभ मिलेगा, ऐसा हमारे शास्त्र कहते हैं। एक और बात यहाँ पर ये आती है कि हमारे ऋषियों ने इस समय कुछ चीज़ों को करने के लिए मना करा है, जैसे कि दूध का सेवन आप इस समय नहीं करें, विशेषकर बारिश के समय। दही का सेवन नहीं करें, बैंगन और हरी सब्जियां जो हैं उसका सेवन आप नहीं करें। इसका कारण जो है वो यही है कि इस समय बारिश होने के कारण कीटाणु जो हैं वो इन सभी सब्जियों इत्यादि में आ जाते हैं।
गायों के अंदर भी जो संक्रमण है वो आ जाते हैं, जो कि दूध के माध्यम से हम तक पहुंचते हैं। यदि हम इन सब का सेवन करेंगे तो हमारा शरीर कमज़ोर पड़ जाएगा, फिर हम sadhna भी नहीं कर पाएंगे, कुछ और शारीरिक कार्य भी हम नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, इतनी ही जानकारी थी आज के लिए। आशा करता हूं कि ये सभी बातें आपको लाभदायक लगी होंगी और यदि ऐसा हुआ है तो आप हमें लाइक अवश्य करें, इस वीडियो को आप शेयर करें जितना हो सके, सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और यदि आपका मन करे तो फिर जो कमेंट सेक्शन है वहाँ पर जाकर पहले तो ये बताएं जानकारी कैसी लगी, दूसरा पहला कमेंट जो पिंड है वहाँ से पेटीएम, जीपे इत्यादि की जानकारी लेकर के 100, 200, 500 जितना आपका मन हो उतना आप हमें श्री सहयोग भी अवश्य प्रदान करें। इसी के साथ मुझे यानी सिद्धार्थ को आप जाने की अनुमति दीजिए। धन्यवाद।